हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे RAS Pre की साइंस एंड टेक्नोलॉजी में रक्षा प्रौद्योगिकी के बारे में, Defense Technology के बारे में। देखिए, इससे पहले मैंने तीन जो चैप्टर हैं वो पढ़ा चुका हूं मैं। पहला चैप्टर है दैनिक जीवन में विज्ञान के मूलभूत तत्व, बायोटेक्नोलॉजी के बारे में बात कर चुके हैं, जैव प्रौद्योगिकी और आनुवंशिक अभियांत्रिकी के बारे में, और नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में हमने बात कर ली है। तो जो भी स्टूडेंट RAS Pre की तैयारी कर रहे हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपको एक बेहतरीन जो मटेरियल है एग्जाम की दृष्टि से वो आपको प्राप्त होगा और क्वेश्चन आंसर के माध्यम से हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि भाई किस तरह के क्वेश्चन आते हैं पेपर में और उनको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए, आज का हमारा जो चैप्टर है वह है रक्षा प्रौद्योगिकी, Defense Technology. देखिए, सबसे पहले मैं स्टूडेंट को ये बताना चाहूँ कि जो अपनी क्लासेज ये चल रही हैं ठीक उसी तरह से चल रही हैं जैसे किसी इंस्टीट्यूट में आप पढ़ रहे हो। तो एक ही दिन में पूरा पूरा चैप्टर मैं फिनिश नहीं करूँगा, आपको रोजाना उस चैप्टर के बारे में मतलब नॉलेज प्राप्त होती रहेगी और तीन चार पाँच क्लास के बाद एक चैप्टर जो है वो समाप्त हो जाता है। तो आराम आराम से हम पढ़ते रहेंगे, समझते रहेंगे, जिससे कि हमारे ऊपर एक मानसिक दबाव भी नहीं आएगा और हमारी तैयारी भी स्ट्रांग हो जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं Defense Technology, रक्षा प्रौद्योगिकी के बारे में। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन जानते हैं कि रक्षा प्रौद्योगिकी क्या है। देखिए, रक्षा प्रौद्योगिकी के अगर हम नॉर्मल आइडिया लें कि भाई हम देश की सुरक्षा किस तरह से कर सकते हैं, किन किन तकनीकी सहायता के माध्यम से हम देश की सुरक्षा में सहायक सिद्ध हो सकते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, रक्षा प्रौद्योगिकी। तो रक्षा प्रौद्योगिकी किसी देश की सुरक्षा और रक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उन्नत तकनीकों और नवाचारों का उपयोग है। यानी नई टेक्नोलॉजी और नए नए तरीकों के उपयोग से हम देश की सुरक्षा और रक्षा कैसे कर सकते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, रक्षा प्रौद्योगिकी। यह प्रौद्योगिकी युद्धक क्षमताओं को बढ़ाने यानी युद्ध की क्षमताओं को बढ़ाने में काम आती है। सीमा सुरक्षा, हमारी जो सीमाएं हैं, चाइना से है, पाकिस्तान से हमारा तनाव लगा ही रहता है, तो इन सीमा सुरक्षा की सीमाओं की सुरक्षा करने में और देश की संप्रभुता को सुरक्षित रखने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हम अपने देश को दुनिया के अन्य देशों के आक्रमण से कैसे बचा सकते हैं, तो उन सभी में जितनी भी तकनीकें काम आती हैं वो सब क्या हैं, रक्षा प्रौद्योगिकी हैं। आधुनिक समय में रक्षा प्रौद्योगिकी केवल युद्ध के उपकरणों और हथियारों तक सीमित नहीं है, बल्कि उसमें साइबर सुरक्षा यानी कि कंप्यूटर के माध्यम से हम ये कोई कार्य कर रहे हैं तो हमारी जो सूचना है वो लीक ना हो, तो उसे साइबर सुरक्षा कहते हैं। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और मिसाइल सिस्टम, यानी हम अंतरिक्ष में जैसे हमारा इसरो है वो लगातार अंतरिक्ष में चंद्रयान, गगनयान और इस तरीके से मिशन <clears throat> मिशन लॉन्च करता जा रहा है, तो हम इन अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के साथ हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, देखिए, वर्तमान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी रक्षा प्रौद्योगिकी में बहुत ज़्यादा उपयोग की जा रही है। आज जैसी आधुनिक तकनीकों का भी समावेश होता है। भारत में रक्षा प्रौद्योगिकी का विकास स्वदेशी और वैश्विक दोनों स्तरों पर हुआ है। यानी हमने अपने Defense Technology को अपने देश के स्तर से, मतलब स्वदेशी तकनीक से और विदेशी तकनीकों का आयात करके हमने अपनी जो सुरक्षा है उसको बढ़ाने का क्या किया है, हमेशा प्रयास किया है, जिसमें रक्षा अनुसंधान विकास संगठन डीआरडीओ प्रमुख भूमिका निभाता है। तो देखिए, इसमें इंपॉर्टेंट बात ये हो जाएगी कि भारत का कौन सा ऐसा संगठन है जो रक्षा प्रौद्योगिकी में प्रमुख भूमिका निभाता है। तो रक्षा प्रौद्योगिकी में प्रमुख भूमिका निभाता है अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ प्रमुख भूमिका निभाता है। चलिए आगे हम बात करें रक्षा प्रौद्योगिकी के प्रमुख घटक कौन-कौन से होते हैं, यानी कौन-कौन से घटक हैं जो रक्षा प्रौद्योगिकी में काम आते हैं। सबसे पहले है मिसाइल प्रौद्योगिकी, मिसाइल टेक्नोलॉजी, यानी मिसाइल के माध्यम से भारत में अलग-अलग मिसाइलों का आविष्कार किया गया है, जिससे दुश्मन देश को हमेशा यह डर लगा रहता है कि भाई यदि हमने इन पर आक्रमण किया तो ये अपनी मिसाइल तकनीक का जो उपयोग करके हमारे ऊपर भी आक्रमण करेंगे, जिस जो हमें भी नुकसान पहुंचाएगा। तो उस डर से दुश्मन जो है, दुश्मन देश हैं, वो आक्रमण नहीं करेंगे। तो ये जो आ, मिसाइलों का निर्माण है वह आक्रमण की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है और सुरक्षा की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है। तो मिसाइल प्रौद्योगिकी एक ऐसा क्षेत्र है जो रक्षा तंत्र में निर्णायक भूमिका निभाता है। भारत ने मिसाइल प्रौद्योगिकी में बड़ी सफलता हासिल की है। देखिए, भारत भी उन चुनिंदा देशों में शामिल है जिन्होंने बहुत अच्छी मिसाइल तकनीकों का आविष्कार किया है और अच्छी अच्छी मिसाइलों को भी निर्मित किया है। सबसे पहले है अग्नि मिसाइल श्रृंखला। देखिए, अग्नि मिसाइलें लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। इसका उद्देश्य न्यूक्लियर क्षमता के साथ रणनीतिक सुरक्षा प्रदान करना है। यानी अगली मिसाइल जो है वो न्यूक्लियर वेपन ले जाने में भी क्या है, सक्षम है। हमने अब तक अग्नि मिसाइल अग्नि वन, अग्नि टू, अग्नि थ्री, अग्नि फोर, अग्नि फाइव और अग्नि प्राइम नाम से जो है मिसाइलें बनाई हैं। तो ये एक सीरीज ऐसी है मिसाइलों की जो दुश्मन देश को खौफनाक रखने के लिए बहुत है कि भाई हम हमारे जो दुश्मन देश हैं, चाहे वो चाइना हुआ या पड़ोसी देश पाकिस्तान हुआ, ये हमें लगातार आंख न दिखा पाए, तो इन मिसाइलों का आविष्कार करना आविष्कार करना भी क्या है, जरूरी है। और अग्नि मिसाइलों के आविष्कार में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का बहुत सराहनीय योगदान रहा है। अगला है प्रहार मिसाइल। यह कम दूरी की सामरिक मिसाइल है <clears throat> जो शॉर्ट रेंज में उच्च सटीकता से हमला करने में डिजाइन की गई है। तो प्रहार मिसाइल की जो डिजाइन है, यानी प्रहार मिसाइल का जो गुण है, वह गुण क्या है कि वही छोटी रेंज में ये सटीकता से क्या लगाती है, निशाना लगाती है। तो छोटी रेंज में सटीक सटीकता से निशाना लगाने के लिए हमने कौन सी मिसाइल का उपयोग किया है, प्रहार मिसाइल। अग्नि मिसाइल जो है वह क्या है, लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइल है। जैसे आ, अग्नि फाइव है, पाँच हज़ार किलोमीटर तक की मारक क्षमता है। अग्नि प्राइम के बारे में बताते हैं कि भाई अग्नि प्राइम जो है वो उससे भी आगे जा सकती है। तो दुश्मन देश जो है वो इतने किलोमीटर के दायरे में यदि होगा तो वहाँ पर भी क्या किया जा सकता है, आक्रमण किया जा सकता है। प्रहार मिसाइल जो है वो सटीकता से निशाना लगाती है। छोटी दूरी का यदि कोई दुश्मन है या किसी टारगेट पर निशाना लगाना है तो वह सटीकता से निशाना किस तरह से लगा सकते हैं हम, प्रहार मिसाइल के माध्यम से। अगली मिसाइल है ब्रह्मोस मिसाइल। ब्रह्मोस मिसाइल भारत और रूस का संयुक्त उपक्रम है। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट है कि ब्रह्मोस मिसाइल जो है वह भारत और रूस ने मिलकर बनाई है, यानी कि पूरी तरह से इस पर भारत का स्वामित्व नहीं है। विकसित सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। सुपरसोनिक क्रूज का मिसाइल ये होता है कि आवाज़ की तेज गति से भी बहुत तेज तेज गति से क्या करती है ये, यात्रा करती है। और ऐसा कहा जाता है कि सटीक, दुनिया में सबसे सटीकता निशाना लगाने वाली मिसाइलों से में से एक है ब्रह्मोस मिसाइल। इसे पनडुब्बी, जहाज, विमान और भूमि से लॉन्च किया जा सकता है। तो ब्रह्मोस मिसाइल को कहाँ कहाँ से लॉन्च कर सकते हैं हम? पनडुब्बी मिसाइल, पनडुब्बी से, जहाज से, विमान से और भूमि से। देखिए सभी स्टूडेंट को एक बात बताना चाहूँ, इन मिसाइलों से सामान्यतः क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हमारे दिमाग में भी कुछ इन मिसाइलों के बारे में जागरूकता रहती है कि इन मिसाइलों के बारे में और पढ़ें। तो इनके लिए मतलब अलग-अलग मिसाइल के बारे में एक एक अलग-अलग क्लास और से और हम ले लेंगे। तो उन क्लासेस के माध्यम से आप समझ पाएंगे कि भाई एक एक मिसाइल के बारे में यदि अच्छे से पढ़ेंगे तो हम उन क्लासेस में भी आपको बता पाएंगे डिटेल से। तो अभी तो मैं क्या है शॉर्ट रूप से आपको बता रहा हूँ कि भाई इस तरह से इनका उपयोग किया जाता है। तो डिटेल क्लासेस जो वो एक एक मिसाइल, जैसे अग्नि मिसाइल के बारे में बता दिया, प्रहार मिसाइल के बारे में बता दिया, ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में बता दिया, तो आपकी जो जिज्ञासा है वह भी शांत होगी और हमारा जो कंसेप्ट है वह भी क्या होगा, क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट है लड़ाकू विमान और हवाई सुरक्षा। देखिए भारत के रक्षा तंत्र में लड़ाकू विमान बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बिल्कुल सही बात है, एयरफोर्स के लिए लड़ाकू विमानों की जरूरत होती है और हमारे जो वायु वायु सेना है वह लड़ाकू विमानों की सहायता से ही दुश्मन से टक्कर ले सकती है। तो लड़ाकू विमान भी रक्षा प्रौद्योगिकी में हमारी रक्षा में बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, सहयोग करते हैं। हमारे सबसे पहले लड़ाकू विमानों के बारे में बात करेंगे, तेजस के बारे में। देखिए तेजस स्वदेशी हल्का लड़ाकू विमान है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत ने स्वदेशी तकनीक से तेज तेजस को बनाया है, जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL और DRDO द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। तो एक क्वेश्चन तो ये इंपॉर्टेंट हो गया कि तेजस को, तेजस एक स्वदेशी तकनीक का लड़ाकू विमान है जिसने भारत ने भारत ने अपनी तकनीक से ही बनाया है। दूसरा, ये इसे बनाने में योगदान किसका है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL और DRDO का। इसका उद्देश्य भारतीय वायुसेना को क्या बनाना है, सशक्त बनाना है। देखिए सामान्यतः जो लड़ाकू विमान होते हैं वो भारी होते हैं, पर तेजस लड़ाकू विमान जो है वह कैसा है? हल्का विमान है। तो हल्के विमान से काफ़ी फायदे ये हैं कि भाई बहुत ऊंचाई तक जा सकता है और तेज गति से जा सकता है, तो दुश्मन को जो है वो प्रतिक्रिया करने का भी मौका नहीं मिलेगा और उससे पहले हम क्या कर सकते हैं? हमला कर सकते हैं। तो इस तरह के गुणों वाला जो विमान है वह कैसा है? तेजस विमान है। राफेल, देखिए राफेल बहुत चर्चा में रहता है। फ्रांस से खरीदा गया लड़ाकू यह लड़ाकू विमान आधुनिक युद्धक क्षमताओं में से लैस है। यह लंबी दूरी की हमला करने और एंटी शिप जैसे हम जैसी क्षमताओं के लिए जाना जाता है। यानी फ्रांस, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि भाई राफेल को हमने कहाँ से खरीदा है? राफेल को हमने फ्रांस से खरीदा है। फ्रांस की एक कंपनी है दसॉल्ट, दसॉल्ट एविएशन से हमने राफेल को खरीदा है। और इस पर बहुत चर्चाएं भी हुई थी, विवाद भी हुआ था कि राफेल को महंगा खरीद लिया, लेकिन भारतीय ज़रूरतों के अनुसार राफेल विमान को बनाया गया और तब जाके हमने उसको खरीदा है। अब हम बात करते हैं कि ये राफेल विमान क्या काम करता है। ये लंबी दूरी तक हमला करने में सक्षम है और एंटी शिप हमले जैसी क्षमताओं के लिए जाना जाता है कि भाई एंटी शिप हमला जो है वह नहीं हो सकता। अगला इंपॉर्टेंट विमान है भारत की सुरक्षा की दृष्टि से सुखोई थर्टी एम के आई। देखिए यह बहुउद्देशीय लड़ाकू विमान है जिसे भारतीय वायुसेना द्वारा व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। इसे हवाई श्रेष्ठता और जमीन पर सटीक हमलों के लिए डिजाइन किया गया है। तो यह कैसा विमान है? यह बहुउद्देशीय लड़ाकू विमान है जिसे भारतीय वायुसेना ने व्यापक उपयोग लिया है। और इसकी एक खास बात यह है कि यह जमीन पर सटीक हमला करता है। क्या करता है? जमीन पर सटीक हमला। सुखोई थर्टी एम के आई जो विमान है वो हमने कहाँ से लिए हैं? रसिया से लिए हैं। तो देखिए एक विमान तो हमने पढ़ा जो स्वदेशी है लड़ाकू विमान तेजस, दूसरा फ्रांस से लिया हमने लड़ाकू विमान कौन सा? राफेल, और तीसरा लड़ाकू विमान है स्वदेशी सुखोई थर्टी एम के आई जिसे हमने कहाँ से लिया है? हमने लिया है रूस से। तो यह जो है विमान है ये हमारे वायवीय सुरक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और वायवीय सुरक्षा जो होगी तभी हमारी रक्षा प्रणाली क्या होगी? मजबूत होगी। अब हम बात करें टैंक और युद्ध, यानी हमारी रक्षा प्रणाली में टैंक और युद्धक वाहन जो आ, अगर मान लीजिए लड़ाई जमीन पर हो <clears throat> तो टैंकों के माध्यम से और युद्धक वाहनों के माध्यम से लड़ाई की जाती है। जमीनी सुरक्षा युद्ध में टैंकों और आर्म्ड वाहनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कुछ प्रमुख टैंक हैं जैसे अर्जुन टैंक, यह भारत का मुख्य युद्धक टैंक है जिसे डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। इसका डिजाइन आधुनिक युद्ध आवश्यकताओं के अनुरूप किया गया है। तो अर्जुन टैंक कैसा है? अर्जुन टैंक है मुख्य युद्धक टैंक, यानी कि प्रमुख युद्ध करने में काम आने वाला जो टैंक है वो कौन सा है? अर्जुन टैंक।
दूसरा जो लड़ाई में काम आता है वह टैंक है टी नाइन्टी। यह रूसी मूल का टैंक है जिसे भारत में निर्मित और सेवा में शामिल किया गया है। इसे उच्च सटीकता, गति और ताकत के लिए जाना जाता है, यानी कि इसकी ये जो निशाना है वो सटीकता से लगाता है, इसकी गति तेज होती है युद्ध के मैदान में और इसकी ताकत भी क्या है, ज़्यादा है। के नाइन वज्र, यह भारत में निर्मित आर्टिलरी गन सिस्टम है जो सेना की फायर पावर को बढ़ाने में सहायक है। तो के नाइन वज्र क्या है? के नाइन वज्र है आर्टिलरी गन सिस्टम। क्या है? आर्टिलरी गन सिस्टम है जो सेना की क्या बढ़ाता है, फायर पावर को बढ़ाता है। तो Arjun tank, T ninety, K nine Vajra के माध्यम से, टैंकों के माध्यम से हम अपनी सुरक्षा को क्या करते हैं, मजबूत करते हैं। नेक्स्ट, रडार और संचार प्रणाली। देखिए, रडार और संचार प्रणाली जो तकनीक है वह रक्षा प्रौद्योगिकी में कैसे काम आती है, यह भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण विषय है। देखिए, रडार प्रणाली किसी भी देश की सुरक्षा व्यवस्था में महत्वपूर्ण होती है। रडार के माध्यम से हम दूसरे देश के विमानों, मिसाइलों और अन्य हवाई खतरों का पता लगा सकते हैं। रडार सिस्टम के बारे में यदि हम जानें तो डीआरडीओ ने उच्च क्षमता वाले रडार सिस्टम विकसित किए हैं जो सीमाओं और हवाई क्षेत्रों की निगरानी रखने के लिए क्या इस्तेमाल है। देखिए, रडार सिस्टम वहाँ पर काम आता है। जैसे मान लीजिए किसी दुश्मन देश का जहाज़ है, वो हमारे ऊपर आक्रमण करने आ रहा है, तो रडार के माध्यम से हम पहले ही पता कर सकते हैं कि वह जो दुश्मन देश का जहाज़ है वह आक्रमण करने के लिए आ रहा है। रडार के माध्यम से हम पनडुब्बियों के बारे में पता कर सकते हैं, पानी के जहाज़ों के बारे में पता कर सकते हैं और हवाई खतरों के बारे में पता कर सकते हैं, मिसाइलों के बारे में पता कर सकते हैं। तो यह जो तकनीक है वो कहीं ना कहीं कहाँ है, हमारी सुरक्षा में क्या है, सहायक है। अब हम बात करें संचार प्रणाली के बारे में, तो देखिए, डिजिटल संचार, एनक्रिप्टेड संचार, सैटेलाइट संचार की उन्नत तकनीकें युद्ध में सूचना और कमांड को आदान प्रदान करने के लिए आ, काम आती है। तो देखिए, संचार प्रणाली का महत्वपूर्ण योगदान होता है। मान लीजिए युद्ध हो रहा है और हम यदि संचार प्रणाली यानी कि हम सूचना को सैटेलाइट के माध्यम से यदि अपने आ, सैनिकों तक भेजना चाहें या कमांडरों तक भेजना चाहें, तो अगर इस तरह की प्रणाली यदि हम विकसित कर लेते हैं, कर ली है, तो यह प्रणाली भी क्या है, काम आती है युद्ध में। रक्षा प्रणाली, रक्षा प्रौद्योगिकी में इसका उपयोग किया जाता है। तो यदि हम सूचना को देना चाहें तो आसानी से हम एक एक तरफ से सूचना को दूसरी तरफ आसानी से दे सकते हैं, जिससे कि हम दुश्मन पर त्वरित कार्रवाई कर सकते हैं। तो यह प्रणाली भी हमने कैसे विकसित की है, इस तकनीक की सहायता से हमने रक्षा प्रौद्योगिकी का क्या किया है, विकास किया है। तो संचार प्रणाली यदि मजबूत होगी तो भी हम अपने देश की सुरक्षा बहुत आसानी से कर सकते हैं। यदि हमारा रडार सिस्टम मजबूत होगा तो भी हम अपने देश की सुरक्षा आसानी से कर सकते हैं। <clears throat> अगले क्वेश्चन के, अगले टॉपिक के बारे में बात करें, पनडुब्बी और नौसेना नौसेना युद्धक उपकरण। देखिए, आ, सेना के तीन अंग होते हैं, वायु सेना, थल सेना और जल सेना। तो वायु सेना जो है वो वायु लड़ाकू विमान के माध्यम से देश की सुरक्षा में सहायक है। थल सेना जो है वो टैंकों के माध्यम से, आर्टिलरी गन के माध्यम से लड़ाई लड़ने में सहायक है। और जल सेना जो होती है वह पनडुब्बी के माध्यम से और युद्धपोत के माध्यम से लड़ाई लड़ने में क्या होती है, सहायक सिद्ध होती है, जिससे कि हमारे देश की क्या बनती है, सुरक्षा बनती है। तो समुद्री सुरक्षा के लिए नौसेना का सशक्त होना आवश्यक है। इसमें पनडुब्बियां, विमान वाहक पोत और विध्वंसक जहाजों का विशेष महत्व होता है। अगर हम बात करें कुछ विमान वाहक पोतों के बारे में तो I N S Arihant, यह भारत की पहली स्वदेशी रूप से निर्मित परमाणु सक्षम पनडुब्बी है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, भारत की पहली स्वदेशी परमाणु सक्षम जो पनडुब्बी है वह कौन सी है, I N S Arihant है। इसका विकास भारत को रणनीतिक परमाणु त्रयी की स्थिति प्रदान करता है, यानी परमाणु क्षमता संपन्न होने के कारण जो यह जो I N S Arihant है वो लंबे समय तक कहाँ रह सकती है, पानी में रह सकती है और दुश्मन को पता भी नहीं लगेगा, यह वहां पर क्या कर सकती है, आक्रमण कर सकती है। दूसरा जो युद्धपोतक विमान है वह है, देखिए I N S Arihant क्या है, पनडुब्बी है, और I N S Vikrant है युद्धपोत विमान। भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है जो भारतीय नौसेना की क्या शक्ति को बढ़ाता है। तो I N S Vikrant है भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत और I N S Arihant है भारत की पहली परमाणु पनडुब्बी है जिसको स्वदेशी रूप से बनाया गया है। अगला है स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियां। भारत द्वारा फ्रांस के सहयोग से, किसके सहयोग से, फ्रांस के सहयोग से निर्मित की गई ये पनडुब्बियां समुद्र की गहराइयों में दुश्मन का पता लगाने और उन पर हमला करने में क्या है, सक्षम है। तो स्कॉर्पियन श्रेणी की जो पनडुब्बियां हैं वह भारत किसके सहयोग से बना रहा है, भारत बना रहा है, फ्रांस के सहयोग से इन पनडुब्बियों को बना रहा है, जो समुद्र की गहराई में दुश्मन का पता लगाती है और उन पर हमला करने में क्या होती है, सक्षम है। नेक्स्ट <clears throat> चलिए क्वेश्चन के माध्यम से सेशन को खत्म करते हैं। क्वेश्चन है, राफेल लड़ाकू विमान को किस देश से खरीदा गया है? पहला है अमेरिका, दूसरा है जर्मनी, तीसरा है फ्रांस और चौथा है रूस। तो देखिए आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। और इस तरह से हमने अभी इस चैप्टर को यहाँ तक पढ़ा है। कल हम इस टॉपिक से आगे हम चलेंगे, फिर उसके बाद और आगे चलेंगे, तो इस तरह से पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। फिर क्वेश्चन आंसर के माध्यम से हम ये प्रयास करेंगे कि भाई किस तरीके के क्वेश्चन परीक्षा में आते हैं और आप उनको सॉल्व कैसे कर सकते हो। तो इस तरह से यदि हम पढ़ाई करेंगे तो हमारा जो पूरा टॉपिक है वो एकदम कंसेप्ट क्लियर होते हैं और आसानी से हम उस टॉपिक को कर सकते हैं। यह एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हमारी जागरूकता भी रहती है, तो जहाँ पर भी आ, कुछ मिसाइलों के बारे में, टैंकों के बारे में अलग से हम क्लासेज आपको प्रोवाइड करा देंगे, तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो अभी हमने बताई। तो जो भी स्टूडेंट RAS Pre की साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तैयारी कर रहे हैं, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें और हमें कमेंट करके ये बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी। आशा करता हूं कि आपको क्लास ये अच्छी लगी होगी। यदि एक बार में ये क्लास समझ में नहीं आती है तो उसको दोबारा देखिए, आसानी से आपको वो कंसेप्ट समझ में आ जाएगा और आपको एक बेहतरीन मैटर जो है RAS Pre के लिए प्राप्त हो रहा है। इसका आनंद लेते रहिए और पढ़ते रहिए। नमस्कार।